Hello students, welcome back in HORT 221 Production Technology for Fruits and Plantation Crops, Lecture 8, Acid lime, Kagzi lime, कभी कभी इसे Sour lime भी बोल देते हैं, खट्टा नींबू, ठीक है, जो जनरली अपने खाने के लिए नींबू यूज़ करते हैं, उसी की अपने आज कल्टीवेशन देखेंगे कि उसमें कौन कौन सी कल्चर प्रैक्टिसेस की जाती हैं या उसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो बोटनिकल नेम इसका जो होता है कागजी नींबू का सिट्रस अरंटिफोलिया होता है, फैमिली रूटेसी, ठीक है, सिट्रस की सारी स्पीसीज रूटेसी, ओरिजिन इंडिया, और क्रोमोसोम नंबर टू एंड एटीन होते हैं, मतलब इसके जो डिप्लॉयड क्रोमोसोम नंबर है वो अठारह होते हैं। Fruit type hesperidium, inflorescence type cymose या सोलेटरी, ठीक है, edible part juicy placental hair, इसमें खाने वाला भाग होता है। India rank fifth among major lime and lemon producing country in the world. जो भारत है वो पाँचवें नंबर पे आता है लाइम और लेमन प्रोड्यूस करने के अंदर विश्व के अंदर, ठीक है, जितने भी देश प्रोड्यूस करते हैं उनमें से पांचवा नंबर है भारत का। In 2018-19 area of lime and lemon in India is 296,000 hectare and production 3397,000 metric ton. 2018-19 का जो advance third advance estimated national horticulture board का डाटा है उसके अनुसार जो लाइम और लेमन का भारत के अंदर जो क्षेत्रफल है दो सौ छियानवे हज़ार हेक्टर है, ठीक है। और अगर पिछले की डाटा की बात करें जो दो दो हज़ार अठारह के अंदर फाइनल डाटा था उसमें लगभग दो सौ छियासी के आसपास था, दो सौ चौरासी पता नहीं छियासी के आसपास था, थाउजेंड हेक्टर था इसका प्रोडक्शन, ठीक है, सॉरी एरिया था। और प्रोडक्शन इसका three three nine seven thousand metric ton, तीन हज़ार तीन सौ सतानवे हज़ार मैट्रिक टन इसका प्रोडक्शन है दो हज़ार अठारह उन्नीस के अंदर, जो एडवांस एस्टिमेटेड है उसके अनुसार, ठीक है। In 2018 maximum area and production of lime and lemon in Gujarat, जो 2018 का फाइनल डाटा था उसके अनुसार लाइम और लेमन का जो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है और प्रोडक्शन है वो गुजरात का है सबसे ज़्यादा। वहाँ पे six zero five point six two thousand metric ton तो प्रोडक्शन है वहाँ का, ठीक है, six zero five point six two thousand metric ton, और एरिया है four six point two eight thousand hectare, छियालीस पॉइंट टू एट, ठीक है, thousand hectare, followed by Andhra Pradesh. उसके बाद जो गुजरात के बाद दूसरे नंबर पे आता है आंध्र प्रदेश, नींबू के अंदर, नींबू लाइम और लेमन के अंदर, ठीक है, दोनों का प्रोडक्शन के अंदर। तो आंध्र प्रदेश के अंदर जो है five six two point four zero one, ठीक है, थाउजेंड मैट्रिक टन प्रोडक्शन और three four point eight eight thousand hectare area.
उसके बाद मैं बता दूं कि टोटल Fruits प्रोडक्शन जो मैंने अभी तक नहीं बताया था कि टोटल 2018 का जो डाटा है उसके अनुसार, नेशनल Horticulture बोर्ड का जो डाटा है उसके अनुसार जो एरिया सबसे ज़्यादा अगर बात करें एरिया के अंदर तो महाराष्ट्र का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है, ठीक है, Fruits का, ओनली फलों के अंदर, ठीक है, seven five six point nine seven thousand hectare. और सेकंड रैंक पे आता है अपना आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश के अंदर seven one eight point nine one thousand hectare Andhra Pradesh के अंदर एरिया है। और प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश का ज़्यादा है, one seven six four one four point six four thousand metric ton, ठीक है। और दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र आता है one zero eight two two point seven seven thousand metric ton, ठीक है। चलो अपने नींबू पे चलते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसी के अंदर, Kagzi lime is the indicator plant of tristeza and it is highly susceptible to this disease. Kagzi lime एक इंडिकेटर प्लांट है, ट्रिस्टेजा जो इसमें एक वायरल डिजीज है उसका एक इंडिकेटर प्लांट है। और ये जो बीमारी है और जो नींबू है, कागजी नींबू है, इस सबसे ज़्यादा इसी को प्रभावित करती है, ये सबसे ज़्यादा ससेप्टिबल फसल है, ठीक है, इसमें सबसे ज़्यादा ये रोग दिखाई देता है। Citrus canker is the most serious disease of acid lime, और सिट्रस कैंकर भी इसी की बहुत ही ज़्यादा गंभीर बीमारी है नींबू की, ठीक है, एसिड नींबू की। Acid lime is the tropical plant, और Acid lime जो है वो ट्रॉपिकल प्लांट है, जो अपने पहले पढ़ रहे थे दोनों क्लाइमेट कंडीशन में उग सकते थे, सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल में, यानी कि जैसे अपने पढ़ा था स्वीट ऑरेंज पढ़ा था, मैंडेरिन पढ़ा था, ये दोनों क्लाइमेट को प्रेफर करते हैं। इसके अलावा गंजामिना citrus panivensiculata and rough lemon are the most promising root stock for of acid lime. जो गंजा नीमा एक या फिर रफ लेमन है, ठीक है, सिट्रस की ही स्पीसीज है, ये दोनों के दोनों इसके लिए बहुत ही अच्छे रूट स्टॉक हैं जिनको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है एज ए रूट स्टॉक अगर अपने इसमें बडिंग या ग्राफ्टिंग से पौधे तैयार करते हैं तो। वैसे तो जो Acid lime होता है जनरली सीड से इसको प्रवर्धित किया जाता है, बीज से ही तैयार किया जाता है। Classification of citrus was given by Tanaka and Swingle in 1945। जो क्लासिफिकेशन है सिट्रस का, ठीक है, सिट्रस को वर्गीकृत किया है वो टनाका और स्विंगल ने किया था सबसे पहले, कह लो कि इन्हीं ने इसका जो क्लासिफिकेशन है उसी के आधार पे इनकी स्पीसीज को डिवाइड किया था और 1945 के अंदर किया था। Spain is the largest exporter of citrus. जो स्पेन है वहाँ वो सबसे बड़ा एक्सपोर्ट करने वाली, निर्यात करने वाली कंट्री है सिट्रस की। Ultra dwarf root stock और सिट्रस, अल्ट्रा ड्वार्फ जो रूट स्टॉक है मतलब बहुत ही बौने रूट स्टॉक कह लो, ठीक है, जो ज़्यादा हाइट नहीं लेता, फ्लाइंग ड्रैगन है, याद रखना। Ultra dwarf root stock of citrus, कई बार क्वेश्चन आता है जहाँ कंपटीशन के अंदर, तो फ्लाइंग ड्रैगन, ठीक है, सबसे छोटा रूट स्टॉक कह लो, ड्वार्फ रूट स्टॉक। इसके अलावा वैरायटीज़, इसकी जो किस्में हैं वो है परमालिनी, सिट्रस कैंकर टोलरेंट किस्म है, सिट्रस कैंकर की समस्या इसमें नहीं रहती। इसके अलावा विक्रम है, इसके अलावा चक्करधर है, सीडलेस वैरायटी है और Acid lime की, ठीक है, चक्करधर सीडलेस वैरायटी है इसकी। इसके अलावा P K M one, Sai Sharbati, tolerant to tristeza and citrus canker, दोनों से ही टोलरेंट है, दोनों ही इसमें नहीं आती। इसके अलावा जयदेवी, इसकी जो प्लेजेंट अरोमा, मतलब इसका जो टेस्ट होता है बहुत ही आ, कह लो कि इसमें से खुशबू, भिन्नी भिन्नी खुशबू आती है, टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है इसका। उसके बाद climate and soil, require tropical climate, जैसे मैंने पहले बताया था नींबू ट्रॉपिकल प्लांट है, ठीक है, तो ट्रॉपिकल क्लाइमेट की आवश्यकता होती है, यानी कि वार्म और ह्यूमिड और वार्म क्लाइमेट की आवश्यकता होती है। Strong wind and frost are harmful, जो तेज़ आंधियाँ होती हैं और पाला पड़ता है, ये दोनों ही कंडीशन इसके लिए हार्मफुल है, ठीक है। Grown from sea level to one thousand metre और सो एलिवेशन, ये जो समुद्र तल से लगभग लगभग हज़ार मीटर, ठीक है, और इससे ऊपर की ऊंचाई पे इसकी कल्टीवेशन की जाती है। Annual rainfall does not exceed an average of पचहत्तर सेंटीमीटर, सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। जो एनुअल रेनफॉल है वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पचहत्तर सेंटीमीटर से ज़्यादा बरसात नहीं होनी चाहिए। सोयल इसके लिए well drain, deep 1.5 metre, medium to light soil. इसके लिए जो मिट्टी है वो अच्छे जल निकास वाली, गहरी, ठीक है, लगभग लगभग डेढ़ मीटर गहरी होनी चाहिए। मीडियम टू लाइट सोयल, हल्की से लेके सॉरी मध्यम से लेके हल्की मिट्टी होनी चाहिए। डीप तो समझते होगे, मतलब उसमें ये कह लो कि उसके बाद कठोर परत, मतलब वो बहुत ज़्यादा उथली मिट्टी नहीं होनी चाहिए, उसमें कठोर परत नहीं होनी चाहिए ज़मीन के अंदर, गहरी होनी चाहिए, लगभग लगभग डेढ़ मीटर तक तो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद propagation and planting mainly by seed, mainly इसकी प्रोपोगेशन जो की जाती है बीज से की जाती है। वैसे तो इसमें और भी मेथड यूज़ किए जाते हैं, ठीक है, जो भी हाइब्रिड किस्में उनको ट्रेन बनाने के लिए तो, पर जो ज़्यादातर किस्मों में सीड से इसको तैयार किया जाता है। इसके बाद planting, pits are dug during summer with a dimensions of sixty in to seventy five cubic centimetre. जो इसमें खड्डे खोदे जाते हैं गर्मियों के अंदर साठ से पचहत्तर क्यूबिक सेंटीमीटर आकार के खड्डे खोद लिए जाते हैं, ठीक है। Acid lime planted at a distance of five into five और सिक्स इंटू सिक्स मीटर। जो Acid lime है इसको पाँच इंटू पाँच की दूरी पे या छः इंटू छः की दूरी पे इसको उगाया जाता है।
या पौधे का रोपण किया जाता है। मतलब खड्डे खोदने वाला जो दूरी रहेगी ना, पाँच इंटू पाँच भी रख लेते हैं, साढ़े पाँच भी रख लेते हैं, छः इंटू छः भी रख लेते हैं, अगर आयताकार है तो पाँच इंटू छः रख लेते हैं। मतलब अपने हिसाब से इस दूरी को थोड़ा बहुत आगे पीछे एडजस्ट किया जाता है और लगभग लगभग जो दूरी रखी जाती है सिक्स इंटू सिक्स पे इसकी प्लांटिंग करते हैं। Best time of planting is the onset of the monsoon. इसकी जो प्लांटिंग का उपयुक्त समय है, बेस्ट समय है, वो जब आ, मौसम मानसून आता है उसी समय, ठीक है, जब मानसून आने वाला होता है या कह लो कि मानसून शुरुआत होती है उसी समय इसकी प्लांटिंग करनी चाहिए। Manure and fertiliser, F Y M fifty K G जो गोबर की खाद है पचास kilo, N P K five hundred gram, four hundred gram, nine hundred gram per tree. जो आ, इसमें मैन्योर्स और फर्टिलाइज़र दिए जाते हैं वो पचास किलो तो गोबर की खाद, इसके अलावा पाँच सौ ग्राम नाइट्रोजन, चार सौ ग्राम फास्फोरस और नौ सौ ग्राम पोटाश प्रति पौधा और साल में एक बार दिया जाता है। वैसे तो साल में दो बार इसको डोज के अंदर दिया जाता है और लगभग ये पाँचवें साल के बाद दिया जाता है, ठीक है, जो इतनी क्वांटिटी में दिया जाता है पाँचवें साल के बाद दिया जाता है, जब उसके बाद जितने भी वर्ष आते हैं तब। Every year it is applied first in December January before spring flowering. पहली तो डोज इसमें जो दी जाती है दिसंबर जनवरी के अंदर देते हैं, स्प्रिंग फ्लोवरिंग यानी कि जो बसंत वाली पुष्पन होता है उससे पहले। और second application is done in June July, और दूसरी जो डोज दी जाती है जून जुलाई के अंदर देते हैं, ठीक। Irrigation and interculture fifteen to twenty days interval जो इसमें सिंचाई की जाती है गर्मी सर्दियों के अंदर पंद्रह से बीस दिनों के अंतराल पर, and in summer eight to ten days interval, और सर्दियों गर्मियों के अंदर आठ से दस दिनों के अंतराल पर इसमें सिंचाई की आवश्यकता होती है, ठीक है। सर्दियों में थोड़े ज़्यादा इंटरवल पे करते हैं, गर्मियों में कम इंटरवल पे करते हैं। Sufficient soil moisture is maintain during fruit setting and fruit development. जब फ्रूट सेटिंग हो रहा होता है, फल लग रहा होता है और फल का विकास हो रहा होता है, उस समय मिट्टी में नमी की कमी नहीं होनी चाहिए। उस टाइम सफिशिएंट मॉइस्चर होना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में मॉइस्चर ज़मीन के अंदर होना चाहिए। Hoeing once and twice a year. Hoeing यानी कि कह लो कि निराई गुड़ाई इसमें लगभग साल में एक बार या दो बार ही की जाती है during the post monsoon season. जैसे ही बरसात खत्म होती है, ठीक है, उसके बाद इसके इसके अंदर होइंग की जाती है, गुड़ाई की जाती है। Early stage of growth legumes and some vegetables are taken. जो अर्ली ग्रोथ का टाइम होता है, शुरुआत के जो साल होते हैं, उस समय इसमें कुछ लेग्यूम्स जो फसलें हैं, ठीक है, काउपी है या कोई भी ऐसी लेग्यूम फसलें हैं, उनको बरसीम लहसुन उनकी कल्टीवेशन कर सकते हैं या कुछ सब्जियों को उगाया जा सकता है।
Training and pruning. Training is done in the early stage, giving support with bamboo split sticks if needed. Training ज़्यादातर इसमें शुरुआत के अंदर की जाती है, अर्ली स्टेज के अंदर, कि उसका जो तना है वो सीधा खड़ा रहे, उसके लिए बैम्बू की जो पट पच्चियाँ होती हैं उनको लगाया जाता है, पौधे के साथ सहारा दिया जाता है अगर उसकी आवश्यकता है तो। Later stage bearing tree may be pruned unwanted branches. जो बाद की अवस्था होती है जब फल आने लग जाते हैं उस समय जो भी अनावश्यक शाखाएं होती हैं जिनकी ज़रूरत नहीं है, जहाँ डिजीज़ लगी हुई है, जहाँ फिर कोई सूखी हुई शाखा है, उसी को हटाया जाता है, कोई हैवी प्रूनिंग नहीं की जाती। Flowering and fruiting. Tree start flowering fourth year onward after planting. जो वृक्ष होता है वो चौथे साल से फल देना स्टार्ट करता है। The fruit mature six months after flowering. और जो फल होते हैं वो छः महीने में पक जाते हैं, मतलब जैसे ही फ्लावरिंग हुई उसके छः महीने बाद फल पक जाते हैं, तोड़ने लायक हो जाते हैं। Higher fruit setting, minimum fruit drop and higher fruit yield is obtained, uh, obtained with the spraying of zinc sulfate. ठीक है, at 0.6% plus 2,4-D at 20 ppm in early January. अगर अपने बहुत ज़्यादा मात्रा में फल सेट करना चाहते हैं और फलों का नुकसान भी कम से कम हो, गिरे ही नहीं, ठीक है, फ्रूट ड्रॉप ना हो और उपज भी अच्छी मिले, इसके लिए जिंक सल्फेट का 0.6% प्लस 2,4-D 20 ppm का जनवरी के अंदर, जब जनवरी अर्ली जनवरी मतलब जनवरी की शुरुआत के अंदर छिड़काव करना चाहिए। Harvesting and yield. In Gujarat 60% of the total crop is harvested from July to September. जो गुजरात के अंदर इसकी जो 60% फसल होती है उसकी तोड़ाई जुलाई से सितंबर के अंदर कर लेते हैं और 30% अक्टूबर से जनवरी के अंदर, ठीक है, और 10% जो रिमेनिंग रह जाती है वो फरवरी से मई के अंदर तोड़ाई जा तोड़ी जाती है फसल। मतलब एक साथ इसमें प्लकिंग नहीं करते, कुछ टाइम ले लेते हैं, गैप लेते हैं। In North India harvesting is done from August to September. और उत्तरी भारत के अंदर वैसे तो ये ट्रॉपिकल प्लांट है पर हाँ इस स्पीसीज की कल्टीवेशन हो जाती है सिट्रस की, तो वहाँ पे अगस्त से सितंबर के अंदर इसकी तुड़ाई करते हैं। Fruits are harvested when the rind colour change from green to yellow. और फल तब तोड़े जाते हैं जब उनके छिलके का ऊपर वाली छिलके या फल का कलर थोड़ा सा जो ग्रीन से हल्का सा येलोइश कलर हो जाता है या ग्रीन से येलो कलर का हो जाता है तब तोड़ा जाता है, ठीक है। The yield varies from 18 to 150 quintals per hectare. जो उपज है इसकी वो 80 से 150 क्विंटल पर हेक्टर तक रहती है।
Difference between lime and lemon, ठीक है, अभी मैं आज तो आज अपने लाइम पढ़ रहे थे, Acid lime, ठीक है, और फिर आगे वाली फसल हो गया अपनी लेमन। इनमें डिफरेंस क्या होता है? कई बार अपने दिमाग में रहता है कि लाइम भी उसी को बोलते हैं, लेमन भी उसी को बोलते हैं। नहीं, लेमन अलग होता है और लाइम अलग होता है। तो लाइम बोटनिकली क्या होता है, इसका बोटनिकल नेम होता है सिट्रस अरंटीफोलिया, और जो लेमन होता है इसका होता है सिट्रस लाइमोन, ठीक है। एक डिफरेंस तो ये है। दूसरा, leaves and flowers are small, इसके जो नींबू की पत्तियां होती हैं और फूल होते हैं वो स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं थोड़े। और जो लेमन होता है इसकी पत्तियां थोड़ी मध्यम आकार की होती हैं, मतलब जितनी सिट्रस स्पीसीज है उनमें से मध्यम से आकार की इसकी पत्तियां होती हैं। इसके बाद तीसरा जो इसमें डिफरेंस रहता है, मार्क पेटियोल विंग्स, ये मैं तुम्हें ला, अगले ला, पिक्चर में दिखाऊंगा, ठीक है, याद रखना। पेटियोल विंग्स इसमें प्रेजेंट होते हैं लाइम के अंदर, जबकि ये जो लेमन होता है इसके अंदर बहुत ही या तो नैरो होंगे या फिर एबसेंट होंगे, या तो थोड़े से दिखाई दे रहे होंगे हल्के से, या फिर होंगे ही नहीं, ठीक है। ये दोनों में डिफरेंस है पत्तों के अंदर। इसके अलावा स्टेमन्स आर अराउंड 25, जो इसमें स्टेमन्स पाए जाते हैं, ठीक है, मेल, ठीक है, वो वाले इसमें 25 होते हैं काउंट के अंदर। इसके अंदर स्टेमन्स 30 होते हैं, ठीक है, फूल के अंदर भी। पील इज़ वेरी थिन, जो लाइम की छिलका होता है ऊपर वाला वो पतला होता है, और इसके अंदर मीडियम थिक होता है, मध्यम सा मोटा होता है, ज़्यादा मोटा तो नहीं कह सकते पर मध्यम से मोटा होता है। Pulp vessels are small and thin, जो पल्प के अंदर छिलके उसके अंदर जो प्लेसेंटल हेयर्स होते हैं वो वेसल्स जो होती हैं वो पतली और छोटी होती हैं, साइज लंबाई भी कम होती है उनकी, ठीक है, वो अंदर जो रेशे रेशे से जिनके अंदर से रस निकलता है, ठीक है, वो पतले भी होते हैं और छोटे होते हैं। और जो अपना लेमन है इसके अंदर ये थोड़े से बिग और थिक होते हैं, मोटे होते हैं थोड़े। इसके अलावा जो पल्प होती है ग्रीनिश इन अपीयरेंस, जो इसकी पल्प अंदर अगर से काट के देखेंगे तो थोड़ा सा ग्रीनिश सी अपीयरेंस देगा अंदर से, ठीक है, देखने में थोड़ा सा हरा सा दिखाई देगा अंदर से। जबकि अगर अपने लेमन की बात करें तो लेमन की जो अंदर की पील होती है वे हल्की सी येलोइश अपीयरेंस देगी आपको, येलोइश कलर का दिखाई देगा, पीलापन सा ज़्यादा, इसमें थोड़ा ग्रीनिश दिखाई देगा। उसके बाद मैं पेट्रोल विंग की बात कर रहा था, तो ये है लाइम की लीव्स और इधर वह है लेमन की लीव्स। लेमन की थोड़ी बड़ी लीफ होती है। और पेट्रोल विंग्स की बात कर रहा था, ये वाले पेट्रोल विंग्स कहलाते हैं, ठीक है। पत्ती का जहाँ ज्वाइंट होता है वहाँ पे ये विंग्स पाए जाते हैं, नींबू के अंदर पाए जाते हैं और लेमन के अंदर नहीं होते, या फिर थोड़ी मात थोड़े थोड़े दिखाई देते हैं, जैसे कोई हो हल्के फुल्के हों, ठीक। Thank you.